हलो दोस्तों फिर से स्वागत एक नए वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला WhatsApp स्टेटस में प्रावलम आ रही है आज कर बहुत जादा आप देख सकते हैं यहाँ पर ऐसा कुछ लिखा रहा है अगर यहाँ पर कोई भी WhatsApp पर स्टेटस लगाते हैं तो ऐसा कुछ लिखा रहा है तो सेंड स्टेटस अपडेट अलाओ WhatsApp एकसेज यूर कैमरा एंड डिवाइस फोटो मीडिया फाइल वगरा है यह सब चीज का एकसेज मांग रहा है और इस पर नेक्स्ट पर करते हैं तो आपको इस तरीके से लिखा हुआ रहा है और इस पर टिक करके करते हैं तो अईसा अलाओ का ही केंसल हट जाता है तो क्या करे चारना नहीं करना चाहिए आज के वीडियो में यही बात करने वाला हूँ अगर इस चैनल पर पहले वारा है तो चैनल को subscribe का लिजेगा साथ मैं bell notification दवाना मत भूले क्योंकि मैं इस तरह के interesting video लेकर के आता रहता हूँ और guys इसमें एक और चीज होता है कि जैसे कि आपका contact number जो भी save होगा वो सब का नाम नहीं दिखता है आप देख सकते हैं यहां से नाम देखी नहीं सकते हैं नंबर नंबर दिखेगा आपको तो यह सब भी आपका problem sort out हो जाएगा आज के वीडियो में यहीं बात करने वाला हूँ तो नाम अगर नहीं दिख रहा है आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आते हैं तो इसे कैसे sort out कर सकते हैं सबसे पहले आपको करना क्या होगा अगर ऐसा कुछ लिखा हुआ रहा है या फिर कुछ भी problem है स्टेटस नहीं लग पा रहा है या फिर contact पे आपका number से वो रखा है आप देख सकते हैं आपको दिखा देता हूँ इदर जो मेरा contact number है अल्डेडी बहुत सारे save है लेकिन यहाँ पे WhatsApp पे नहीं दिखा रहा है तो इस problem से कैसे sort out कर सकते हैं आपको simply जाना है सेटिंग में जो आपका mobile है उसके सेटिंग में सेटिंग में जाने के बाद यह मैं ट्रोलर के डिवाइस यूज कर रहा हूँ आप कोई साभी डिवाइस यूज कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है apps and notification इस पे क्लिक कीजिए उसके बाद आपको यहाँ पे app info पे क्लिक कीजिए उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे information देखने को मिल जाता है सबसे नीचे जाना है और आपको whatsapp पे search करने के बाद या फिर scroll करके ढूण लीजिए open करने के बाद यहाँ पे permission दिखेगा permission पे क्लिक कीजिए यहाँ पे जो भी कुछ off हो सब कुछ on कर दीजिए all कुछ भी नहीं दिखना चाहिए सब भी all कर दीजिए आपका जो भी problem है वो sort out हो जाएगा अब वहाँ पे हम check करते हैं कि यह problem sort out हुआ या नहीं हुआ तो इसको हम back कर देते हैं बैक आ जाईए बैक आ जाईए इसके बाद जाईए यहाँ पे whatsapp में अब यहाँ पे आप देख सकते हैं नाम भी आना शुरू हो जाएगा अब हम check करते हैं कि इस पे status लगता है या नहीं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी आ चुका है whatsapp status लगा सकते हैं अब यहाँ से और आपको कोई problem नहीं होगी अब यहाँ से जो मर जी इसी तरीके से लगा सकते हैं हम check करते हैं कि हमारा contact number जो save था वो आप आया या नहीं आया तो दीरे-दीरे यह update हो जाएगा आप देख सकते हैं दीरे-दीरे आना शुरू हो गया यहाँ पे नाम आना शुरू हो गया अब दीरे-दीरे सब के नाम भी आ जाएंगे यहाँ पे तो गाइस इस तरीके से कमेंट में जो बताइएगा मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए